Hello everyone, welcome और welcome back to my channel Crafty Kanchu. तो आप देख रहे हैं ये Pooja Thali जो आज हम बनाने वाले हैं resin से। इस तरह से मैंने एक मोल्ड ले लिया है, सिलिकॉन मोल्ड होता है ये। वेट मशीन ले ली है छोटी वाली, और ये कुछ डिस्पोजल कप्स ले लिए हैं और डिस्पोजल स्टिक एंड ग्लव्स जो आपको बहुत ज़रूरी है, और मास्क लगाना भी आपको बहुत ज़रूरी है। जब भी आप resin का काम करते हैं तो आपको सारे प्रिकॉशंस लेने हैं, वरना आपकी हेल्थ को नुकसान हो सकता है। इस तरह से हमें क्लियर resin में resin एंड हार्डनर का दोनों का पार्ट मिक्स करना है। Resin एंड हार्डनर अलग अलग कंपनी के अलग अलग आते हैं। इस तरह से गोल्डन फ्लेक्स ले लिया है, इसे अब इसमें लिक्विड की तरह अच्छे से डाइल्यूट कर लेना है। अब ये वाइट कलर का मैंने कलर पिगमेंट लिया है जिसे मैंने क्लियर resin में डाल दिया है। इस तरह से दोनों को मिक्स अच्छे से करना है जब तक कि वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए और बबल फ्री ना हो जाए। इस तरह से अब हमें मोल्ड में इसे फैला लेना है और सिलिकॉन स्टिक की हेल्प से अच्छे से सब जगह फैला लिया है। अब देखिए इस तरह से मैंने ड्राई फ्लावर्स की पेटल्स को चिपका दिया है। अब देखिए स्टिकर्स मार्केट में अवेलेबल हैं और आप ऑनलाइन भी इन्हें परचेस कर सकते हैं। इस तरह से इन स्टिकर्स को भी हम लोग काट के और चिपका लेंगे। Resin अलग अलग रेशियो में आता है। Resin और हार्डनर दो लिक्विड होते हैं जिन्हें हमें आपस में मिलाना होता है। एक थ्री is to one का आता है, एक टू is to one का आता है और एक वन is to one का आता है। मैंने यहाँ टू is to one का रेशियो लिया है। अब आप देखिए इस तरह से स्टिकर्स चिपक गए हैं। फिर हमें इसे ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए ड्राई होने के लिए रखना है। उसके बाद एक और कोट हमें क्लियर resin का इसके ऊपर डालना है ताकि हमने जो सारे स्टिकर्स और जो ड्राई फ्लावर्स लगाए हैं वो अच्छी तरह से कोट हो जाएं और उनके ऊपर भी अच्छे से resin फैल जाए। अब इसे भी हमें दस से बारह घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ना होगा। ये देखिए इसका कितना प्यारा लुक दिखाई दे रहा है। अब आती है बारी इसे डीमोल्ड करने की। तो चलिए देखते हैं इसे डीमोल्ड करने पे ये किस तरह से दिखाई देगा। अब हम इसे डीमोल्ड करने के लिए इस तरह से ले लेंगे और हाथों से ही इसे धीरे धीरे करके निकाल लेना है। निकालने के पहले आप एक बार श्योर कर लें कि ये पूरी तरह से सूख गया है, वरना आपके हाथ के निशान इसमें लग सकते हैं और आपका सारा प्लेट ख़राब हो सकता है। इस तरह से ये एक डेबरिंग टूल है, ये भी आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं या ऑफलाइन भी ले सकते हैं। इस तरह से डेबरिंग टूल से सारे एजेस को स्मूथ कर लिए और उसके बाद इसमें एजेस में गोल्डन कलर के मार्कर से हमने सारा पेंट कर दिया है ताकि अच्छा दिखाई दे। अब फेविक्रिल की हेल्प से इस तरह से कैंडल होल्डर एंड कुमकुम की दो छोटी छोटी कटोरियों को मैंने स्टिक कर दिया है ताकि ये ब्यूटीफुल दिखाई दे। ये हमारी पूजा प्लेट तैयार है। ये अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। See you in the next video. Till then take care.